हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा और अन्य एग्जाम को ध्यान में रखते हुए घटना चक्र की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग समान विज्ञान के बायो के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन न छूटे और एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं बायोलॉजी के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है अनुवांशिक इंजीनियरिंग तथा बायोटेक्नोलॉजी। इससे रिलेटेड हम लोग पहले नोट्स देखेंगे, उसके बाद क्वेश्चन देखेंगे। तो पहला हम लोग नोट्स देखते हैं। अनुवांशिकी अभियांत्रिकी या जीन अभियांत्रिकी का पुनर्योजन डीएनए प्रौद्योगिकी में भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत सर्वप्रथम डीएनए अणुओं को छोटे छोटे टुकड़ों में खंडित करके वांछित जीनों वाले टुकड़ों को अलग करते हुए फिर इन वांछित टुकड़ों को वाहन डीएनए अणुओं से जोड़कर ऐसे पुनः संशोधित डीएनए अणु बनाते हैं जिनका कि पूंजीकरण द्वारा बड़े पैमाने पर उत्पादन किया जा सके। इस विधि से प्राप्त पूंजीकृत जीनों का विविध प्रकार का उपयोग किया जाता है। आनुवंशिक अभियांत्रिकी प्रायः जीन लाइब्रेरी, जीन चिकित्सा एवं आनुवंशिक रूप से परिवर्तित जीवों से उत्पन्न करने के लिए लाभदायक है। ध्यातव्य है कि आनुवंशिक रूप से रूपांतरित जीवों की पारजीनी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है। एक जीवाणु की सभी समान गतिविधियों को नियंत्रण और इसके गुणसूत्र और जीन के छोटे छल्ले पर निर्भर करता है जिसे प्लाज्मिड कहते हैं। जेनेटिक इंजीनियरिंग में एक अलग जीव की डीएनए की प्लाज्मिड को जोड़ा जाता है तथा इस डीएनए युक्त प्लाज्मिड का पोषी जीवाणु में प्रविष्ट कराकर एक जीवाणु यौन क्लोन बनाया जाता है जिससे एक नया पदार्थ प्राप्त किया जाता है। उल्लेखनीय है कि पीबीआर 322 एक कृत्रिम प्लाज्मिड है। इसे बोलीवर तथा रोड्रिगेज ने तैयार किया था। इस जीन अभियांत्रिकी ने वेल्टर के रूप में प्रयोग किया जाता है। चित्र के माध्यम से हम लोग देख सकते हैं इंसुलिन उत्पादन हेतु जेनेटिक इंजीनियरिंग में प्लाज्मिड का प्रयोग कैसे होता है। तब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आनुवंशिक अभियांत्रिकी द्वारा डीएनए को रजिस्टर रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की सहायता से टुकड़ों में खंडित तथा डीएनए लाइगेज एंजाइम की सहायता से इन टुकड़ों को परस्पर जोड़ा जा सकता है। इसके द्वारा किसी कोशिका में जीन्स जीन्स की हेराफेरी मैनिपुलेशन अर्थात जोड़ा या हटाया उसकी मरम्मत की जा सकती है, जिसके फलस्वरूप जीवाणुधारी बाह्य लक्षणों को इच्छा अनुसार उत्पन्न किया जा सकता है। उल्लेखनीय है कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम को सर्वप्रथम नाथन्स एंड स्मिथ ने हेमोफिलस इन्फ्लुएंजा नामक जीवाणु से प्राप्त किया था। इसके लिए इस वर्ष 1978 में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं किसी जीव में वांछित जीनों का विगलन, क्लोनन और किसी अन्य जीव में उनका स्थापन विनियोजन डीएनए प्रौद्योगिकी कहलाता है। इस प्रक्रिया में शामिल चरणों का सही क्रम है अनुवांशिक पदार्थ की पहचान एवं पृथक्करण, दूसरा डीएनए का विखंडन, तीसरा इच्छित डीएनए खंडों का पृथक्करण, रुचि वाले जीन परिवर्धन, डीएनए खंड को वाहन में जोड़ना, पुनर्योजन डीएनए का पोषी कोशिका जीव में स्थानांतरण, बाह्य जीन उत्पादन की प्राप्ति। नेक्स्ट देखते हैं, ध्यातव्य है कि पुनर्गेज डीएनए प्रौद्योगिकी द्वारा प्रायः किसी जीवाणु या सूक्ष्म जीव के जीन को उच्चतर जीवों में स्थानांतरित किया जाता है। नेक्स्ट है, डीएनए प्रत्येक मानव कोशिका के केंद्रक में विद्यमान होता है। डीएनए का मुख्य कार्य आनुवंशिक सूचनाओं का संग्रहण और उसका प्रेषण है। डीएनए की दो रंजकों से युक्त संरचना उसे इस कार्य को हेतु सक्षम बनाती है। नेक्स्ट है, doctor James Watson, doctor Francis Crick, M H F Wilson तथा फ्रैंकलिन मानक वैज्ञानिकों ने एक्सरे विश्लेषण द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में जीन अणु का कुंडलीदार सर्पिलाकार सीढ़ी सदृश विन्यास प्रस्तुत किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। इसके अनुसार एक एक सीढ़ी की भांति डीएनए अणु सीधा नहीं होता। सीढ़ी के दो लंबे डंडे एक दूसरे अक्ष के चारों ओर द्विचक्राकार रचना डबल हेलिक्स बना लेते हैं। डॉक्टर वाटसन, फ्रांसिस क्रिक और मॉरिस विल्सन को संयुक्त रूप से वर्ष उन्नीस सौ बासठ का चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था। उल्लेखनीय है कि जेम्स डेवी वाटसन अमेरिकी मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट है, जो जीन संरचना की खोजों के लिए प्रसिद्ध हुए हैं। ध्यातव्य है कि आर्थर कोनबर्ग ने सर्वप्रथम डीएनए अंतःप्रात बनाया था। नेक्स्ट है, मानव शरीर की असंख्य कोशिकाएँ शुक्राणु और अंडाणु के मिलने से बने युग्मक जाइगोट के अनगिनत विभाजन से बनती है। इस आदि कोशिका में माता और पिता द्वारा प्रदत्त गुणसूत्रों की संख्या समान होती है। इन गुणसूत्रों को विशेष आनुवंशिक गुणों को प्रदान करने वाला कारक डीएनए है। मनुष्य के डीएनए में चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षार होते हैं, जिनका अनुक्रम भिन्न भिन्न होता है, परंतु एक मनुष्य की सभी कोशिकाओं में इनका अनुक्रम समान होता है, जो उस मनुष्य एवं उसके वंश के संबंधियों के समान ही होता है। इस कारण एक व्यक्ति विशेष को अन्य व्यक्तियों के से अलग किया जा सकता है। नाइट्रोजनी क्षारों के अनुक्रम के आधार पर किसी व्यक्ति के पहचान की विधि को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कहते हैं। इस तकनीक का विकास उन्नीस सौ पचासी में सर एलेक जेफ्रे ने किया। इस तकनीक का प्रयोग न्यायालयीन विश्लेषण, पैतृक अनुवांशिकता निर्धारण, संकटापन्न प्राणियों के रक्षण आदि में किया जाता है। इस पद्धति में किसी व्यक्ति के जैविक अंशों जैसे रक्त, बाल, वीर्य, लार आदि के द्वारा इसके डीएनए की पहचान की जाती है। ध्यातव्य है कि भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर लालजी सिंह का नाम इस तकनीक से जुड़ा है। उल्लेखनीय है कि वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के उपयोग द्वारा इंग्लैंड में एक लड़की की हत्या का मामला हल किया गया था।
नेक्स्ट है, डीएनए अनुक्रम द्वारा अनुवांशिक रोगों जैसे अल्जाइमर, सिस्टिक फाइब्रोसिस, मोयोटोनिक डिस्ट्रॉफी और जीनों की अक्षमता एवं उनमें उत्पन्न दोषों के चलते होने वाली कई बीमारियों का कारण ज्ञात कर उसमें उपचार संभव हो सकता है। नेक्स्ट है, जीवमितीय पहचान, बायोमेट्रिक आइडेंटिफिकेशन किसी व्यक्ति के गुणों और विशेषताओं के आधार पर कंप्यूटर की सहायता से उसकी पहचान निर्धारित करने का एक तरीका है, जिसका प्रयोग पहचान, प्रवेश, सुरक्षा एवं अन्य संवेदनशील मामलों में होता है। बायोमेट्रिक इंसुलिन के इंस्टीट्यूट के अनुसार बायोमेट्रिक पहचान के निम्न प्रकार है। डीएनए मिलान, कान के आकार के आधार पर, प्रतिकारी आइरिस के आधार पर, रेटिना के आधार पर, चेहरे की पहचान, उंगली छाप के आधारित, उंगली के थ्री डी ज्यामितीय विन्यास के आधार पर, व्यक्ति के चाल के आधार पर, हाथ के जीवा ज्यामितीय विशेषताओं के आधार पर, गंध के आधार पर, टाइपिंग के अनोखेपन पर आधारित, वॉइस रिकॉग्नाइजेशन पर आधारित, हथेली के नसों के विन्यास के आधार पर। उल्लेखनीय है कि संपूर्ण जीवों या जीवों द्वारा उत्पन्न पदार्थों एवं जैव प्रक्रियाओं को औद्योगिक स्तर पर उपयोग को जैव प्रौद्योगिकी कहते हैं। आनुवंशिक इंजीनियरिंग में वर्तमान समय में जैव प्रौद्योगिकी की अप्रत्याशित विस्तार हुआ है। किसी भी जीवधारी से उसके जैसा हूबहू जीवधारी प्राप्त किया जाए तो क्लोन कहते हैं। यह अलैंगिक विधि द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं। ये सभी संदर्भों में अपनी मातृ जीव के समरूप होते हैं। क्लोन प्राप्त करने की प्रक्रिया क्लोनिंग कहलाती है। नेक्स्ट है, डॉली नामक भेड़ के क्लोन का जन्म स्कॉटलैंड स्थित रोजलिन इंस्टीट्यूट में 5 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे को इयान बुलमुट, कीथ कैपलेन और उनमें सहयोगी के प्रयास से संभव हुआ था। वयस्क कायिक कोशिकाओं में जन्मा यह विश्व में किसी क्लोन स्तनधारी जीव में का प्रथम क्लोन था। डॉली को पारस्परिक क्लोनिंग तकनीक द्वारा विकसित किया गया था, न पात्र निषेचन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन द्वारा। इसके लिए डॉली की मां की स्तन ग्रंथियों से प्राप्त एक कोशिका के केंद्रक को दूसरी मादा भेड़ की अंड में प्रविष्ट कराया गया। इसमें केंद्रक हटा दिया गया था। इस कोशिका के विभाजन के फलस्वरूप अनेक कोशिकाएं बनी, जिससे भ्रूण का निर्माण किया गया। इस भ्रूण को दूसरी कोखदाई भेड़ के गर्भाशय में स्थापित किया गया, जिससे डॉली नामक मेमने का जन्म हुआ, जो आनुवंशिक रूप से पूर्णतः अपनी मां, जिसकी स्तन कोशिका का केंद्रक लिया गया था, समान थी। यही है डॉली। नेक्स्ट देखते हैं national dairy research institute NEDRI करनाल के वैज्ञानिकों ने फरवरी 2009 में विश्व में भैंस के पहले क्लोन बछड़े समरूपा को समरूपा को विकसित किया था। नेड्री के वैज्ञानिकों ने जून 2009 में भैंसे के दूसरे क्लोन गरिमा तथा अगस्त 2010 में गरिमा टू का जन्म कराने में सफलता प्राप्त की थी। जनवरी 2013 में गरिमा टू और महिमा नामक एक स्वस्थ मादा बच्चे का जन्म दिया था। उल्लेखनीय है कि दुबई स्थित ऊँट प्रजनन केंद्र में दुनिया की पहली मादा क्लोन ऊँट वर्ष 2009 में विकसित की गई थी। इस क्लोन ऊँट का नाम इंजाज रखा गया था। हाल ही में चीन के वैज्ञानिकों ने विश्व में प्रथम प्राइमेट्स के क्लोन को सफलतापूर्वक विकसित किया है। झोंग झोंग तथा हुआ हुआ नामक क्लोन बंदर भी ठीक उसी प्रकार विकसित किया गया, जिस प्रकार प्रथम स्तनी क्लोन डॉली को विकसित किया गया था। नेक्स्ट है, मनुष्य का शरीर असंख्य कोशिकाओं से बना हुआ है। कोशिकाओं के अपने कार्य होते हैं। स्टेम कोशिका विभाजित होने के बाद पुनः रूप धारण कर लेती है, जबकि अन्य कोशिकाएँ विभाजन होने पर क्षतिग्रस्त हो जाती है। स्टेम कोशिका से शरीर की लगभग सभी कोशिकाएँ निर्मित किया जा सकता है, अर्थात इनसे शरीर की किसी भी अंग को कोशिका तैयार की जा सकती है। स्टेम कोशिका को वैज्ञानिक प्रयोग के लिए स्रोत के आधार पर भ्रूण, वयस्क या कॉर्ड ब्लड में बांटा जाता है। अधिकांश स्टेम कोशिकाएँ भ्रूण से प्राप्त होती हैं। इन्हें जन्म के समय ही सुरक्षित करना रखना होता है। इन्हें मौलिक कोशिकाओं के अनुसंधान से लेकर काफ़ी विवाद है। कारण यह है कि विकास के प्रारंभिक चरण में मानव भ्रूण से इन कोशिकाओं को प्राप्त करने के दौरान भ्रूण नष्ट हो जाता है, इसलिए नैतिकता के आधार पर इस तरह अनुसंधानों का विरोध होता रहा है। किंतु वर्तमान में इसके वैकल्पिक स्रोतों की तलाश कर ली गई है, जिसमें भ्रूण को नष्ट करने की आवश्यकता नहीं होती। नेक्स्ट है, गर्भनाल का रक्त, दांत और अस्थि मज्जा आदि स्टेम कोशिकाओं के अविश्वासास्पद स्रोत है। चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में विभिन्न रोगों के निदान के लिए स्टेम कोशिका का प्रयोग किया जा सकता है। इसकी सहायता से कार्निया प्रत्यारोपण में हृदयाघात के कारण क्षतिग्रस्त मांसपेशियों में उपचार में उपचार में सफलता मिल चुकी है। उल्लेखनीय कि अस्थि मज्जा से प्राप्त यह कोशिकाएँ आजीवन शरीर के रक्त का उत्पादन करती है और ल्यूकेमिया आदि रोगों में इसका प्रत्यारोपण कर पूरी रक्त प्रणाली को पुनः सिंचित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, एमनियोसेंटेसिस गर्भवती महिलाओं में किए जाने वाला एक प्रसव पूर्व परीक्षण है, जिसके तहत विभिन्न प्रकार के जन्म दोषों जैसे डाउन सिंड्रोम, गुणसूत्र विषमता आदि की जाँच की जाती है। इस परीक्षण के तहत विकसित हो चुके भ्रूण के चारों ओर विद्यमान उद्भवीय द्रव एमनियोटिक फ्लूइड की कुछ मात्रा निकाल कर उसके विश्लेषण किया जाता है, जिससे भ्रूण का लिंग परीक्षण भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है, अनुवांशिक अभियंत्रण द्वारा रोग प्रतिरोध, वृद्धि वर्धन वृद्धि वर्धन और जंतु क्लोनिंग पर सफलता मिल चुकी है, किंतु मानव क्लोनिंग का परीक्षण अभी पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया है, क्योंकि यह विवादास्पद तथा प्रतिबंधित है।
नेक्स्ट देखते हैं अनुवांशिक अभियांत्रिकी का प्रयोजक। अनुवांशिक अभियांत्रिकी के प्रयोजक इसकी दैनिक जीवन में महत्ता को निम्नलिखित शीर्षकों के माध्यम से समझा जा सकता है। पहला, जीनी विश्लेषण एवं संग्रह। डीएनए अणुओं को छोटे टुकड़ों में तोड़कर इनका पूंजीकरण क्लोनिंग करके किसी भी जीव के संपूर्ण जीनोम का विश्लेषण किया जा सकता है और इसे जीनी संग्रह के रूप में कंप्यूटर में रिकॉर्ड किया जा सकता है। ध्यातव्य है कि जीनोम की एक प्राणी में प्राय पाए जाने वाले सभी जीनों की समुच्चय के लिए प्रयुक्त समूहवाचक शब्द है। नेक्स्ट है विश्व स्तर के प्रोग्राम ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का संबंध मानव जीनों और उसके अनुक्रमों की पहचान और मानव चित्रण से है। मानव जीनोम परियोजना के अंतर्गत वैज्ञानिकों के अनुमान लगाया गया है कि मानव जीनोम में लगभग तीस हजार जीन होते हैं और इसमें अधिकांश जीन्स का विश्लेषण कर लिया गया है। इससे मानव को गंभीर अनुवांशिक रोगों को अकाल मृत्यु से निजात दिलाने में सहायता मिलेगी। नेक्स्ट है जीन्स का संश्लेषण। जीनोम द्वारा संश्लेषित संपूर्ण एमआरएनए अणुओं को ट्रांसक्रिप्टोम कहते हैं। किसी विशिष्ट कोशिका में एमआरएनए अणु को पृथक करके प्रतिवर्ती ट्रांसक्रिप्टेज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम की सहायता से डीएनए श्रृंखला का संश्लेषण करवाया जा सकता है। नेक्स्ट है मानव रोगों के जीन्स का रूपांतरण व प्रतिस्थापन। उल्लेखनीय है कि मनुष्य के लगभग तीन हजार रोग त्रुटिपूर्ण जीन्स के नियंत्रण में बने त्रुटिपूर्ण एंजाइमों में सहायता होते का कारण होते हैं। जीन उपचार के अंतर्गत त्रुटिपूर्ण जीन्स की अवांछनीय न्यूक्लियोटाइड्स के स्थान पर वांछित न्यूक्लियोटाइड्स को जोड़कर अथवा जीनोम के अवांछित जीन्स को हटाकर वांछित जीन को प्रविष्ट कराकर इन रोगों को निजात पाया जा सकता है तथा व्यक्ति की शरीरात्मक, क्रियात्मक और मानसिक लक्षणों की नियंत्रण किया जा सकता है। नेक्स्ट है ध्यातव्य है कि यह जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है तो यह बहुप्रभाविता प्लियोट्रोपिज्म कहलाता है। इसका एक ज्वलंत उदाहरण है लाल रक्त कोशिकाओं आरबीसी का हंसियाकार कोशिका अरक्तता रोग सिकल सेल एनीमिया, जिसमें आरबीआई का आकार हंसियानुमा हो जाता है। यह रोग एक अप्रभावी जीन के कारण होता है। नेक्स्ट है पादपों का उच्च प्रतिरोधकता। अनुवांशिक रूप से रूपांतरित पादपों के उदक ऊतक संवर्धन तकनीक से उगाया जाता है। जेनेटिक इंजीनियरिंग की सहायता से इसमें नैसर्गिक जीनों की अतिरिक्त मनोवांछित जीन प्रविष्ट कराए जाते हैं। इसमें उनमें मिट्टी की लवणता, सूखे कीटों और विषाणु आदि की संक्रमण को सहने और इसके प्रति प्रतिरोधकता की क्षमता उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट है कपास के कीटरोधी पौधे अनुवांशिक अभियांत्रिकी के द्वारा एक जीन बीटी जीन की निविष्ट कर निर्मित किया जा गया है। बीटी जीन मिट्टी में पाए जाने वाले जीवाणु बैसिलस थुरिंजिएंसिस द्वारा तैयार किया गया है। बीट जीन पौधे के अभियंत अभिव्यक्त होने होकर कीटों की प्रतिरोधकता का उत्पन्न करता है, जिसमें इन्हें कीटाणुओं के उपयोग की आवश्यकता नहीं होती। इस तरह के जैव पीड़क नाशकों का निर्माण होता है, जैसे बीटी कपास, बीटी मक्का इत्यादि। बीटी बैगन आनुवंशिक अभियांत्रिकी के से विकसित बैगन की नई किस्म है। इसमें बैगन की बेसिलस थुरिंजिएंसिस नामक जीवाणु के विशेष जीन क्राई वन ए सी को निवेशित किया जाता है, जिससे एक प्रकार का विष बीटी टॉक्सिन उत्पन्न होता है। यह बैगन के लेपिडोप्टेरान कीटों जैसे ब्रिंजल फ्रूट, फ्रूट बोरर और शूट बोरर आदि के विरुद्ध प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करता है। इस प्रकार बीटी बैगन फसल सुरक्षा की दृष्टि से अच्छा विकल्प हो सकता है, लेकिन ऐसी आशंका है कि बीटी बीज से मानव स्वास्थ्य और जैव विविधता का विपरीत प्रभाव पड़ता है। ध्यातव्य है कि जीन अभियांत्रिकी अनुमोदन समिति genetic engineering approval committee JEAC ने बीटी बैगन की व्यावसायिक खेती के लिए अक्टूबर 2009 में अनुमति प्रदान की थी, किंतु इसे लेकर जनाक्रोश अत्यधिक भड़कने के कारण सरकार ने 9 फरवरी 2010 को इसकी खेती के स्थगन का घोषणा कर दी थी। नेक्स्ट है पादप जीन प्रारूप में परिवर्तन। पुनः संयोजित एवं पूंजीकृत डीएनए को पादप जीन प्रारूप के प्रविष्ट करके टमाटर, तंबाकू, प्याज, मक्का, गेहूँ, जौ, चावल, मटर आदि विभिन्न पादपों को लाभदायक एवं उत्कृष्ट किस्मों का विकास किया जा सकता है। नेक्स्ट है फ्लेवर सेवर। यह एक आनुवंशिक रूप से रूपांतरित टमाटर है। यह व्यावसायिक उद्देश्य हेतु उत्पादित पहली ऐसी आनुवंशिक रूप से अभियांत्रिक फसल है जिसे मानव उपभोग के लिए लाइसेंस प्रदान किया गया था। इस टमाटर में ऐसा जीन डाला गया जो पकने की प्रक्रिया को धीमा कर देता है। इसके फलस्वरूप टमाटर पौधे पर ही लंबे समय तक रह सक रहकर पक सकते हैं, जिसमें उनके अधिक स्वाद होता है। साथ ही बाजार में स्थानांतरण की प्रक्रिया के दौरान वे दृढ़ रहते हैं। ध्यातव्य है कि पौधे पर पके फलों को बाजार में भेजने से हरे फलों को तोड़कर उन्हें कृत्रिम रूप से पकाने की प्रक्रिया से बचा जा सकता है। नेक्स्ट है गोल्डन राइस सुनहरी चावल जैव प्रौद्योगिकी में उपलब्धि, जिसकी जन्मदाता professor Ingo Pottinger and doctor Peter Weir है। यह चावल का रंग सुनहरा होता है तथा बीटा कैरोटीन बनाने वाला जीन डाला गया है, जो हमारे शरीर में पहुँचने पर विटामिन ए में परिवर्तित हो जाता है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.